हे गाईस वेलकम बेक टो मा यूट्यूब चैनल वायनेट लाइट लाइफस्टैल दोस्तो एक पॉस्टिक आहार ना केवल आपकी शरीर को अंदर से बलकी बहार से भी स्वस्त रखने में मदद करता है विशेश रूप से स्वस्त तवचा पाने के लिए सबजी और फलो के जूस का सेवन सबसे प्रभावी तरीकों में से एक है जूस तवचा सबंदिक कई विकारों को दूर करके तवचा को खुबसूरत और ग्लोइंग बनाने में हमारी हेल्प करता है आप बले ही जूस को पिना अवॉइट करती हों लेकिन जूस हमारी तवचा की खुबसूरती को कई गुना तक बढ़ा देता है अधिकांज सब्जियों और फलो में फाइवर और अन्य आविशक पौशक तद्व पाये जाते हैं जो शेदीर की कोशिकाओं को नुकसान पहुचाने के लिए जिम्मेदार होते हैं आएए जानते हैं ग्लोइंग स्किन पाने के लिए कौन से जूस हमें पीने चाहें गाजर और चुकंदर का जूस दोस्तो गाजर और चुकंदर तवचा के लिए अत्यंत लाबकारी माने जाते हैं चुकंदर, प्रोटेशियम, जिंक, फॉलिक, एसेड, मैगनीज और विटामिन C सहीत कई आविशक पोशक तत्वों के साथ तवचा के लिए एक पावर पैक की तरह काम करता है ये सबी तत्व, ब्लड को प्यूरिफाई करने के लिए जाने जाते हैं जो चमकदार तवचा के लिए बहुत ही जादा फाइदे मंद होते हैं काजर में विटामिन A होता है जो पिंपल्स और रिंकल से तवचा की रक्षा करते हैं इस जूस में भरपूर मातर में फाइवर होता है जो पिट को साफ रखता है जिससे कि हमारी तवचा भी साफ रहती है और लॉइंग बनती रहती है दोस्तों तमाटर में भरपूर मातर में एंटि-ःक्सिडेंट तत्व मुझूद होते हैं जो समय से पहले उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करने में हमारी हैल्प करते हैं. नियमित एगिलास टमाटर का जूस पीने से हमारी स्किन नैच्रली ग्लोइंग करती हैं. इसलिए आप इसका सेवटिन खुष करें. Monsurizer, हमारी स्कीन को Deep Monsurizer करता है, उसी तरह अगर हम खीरे का juice का सेवन करते हैं तो हमारी health के साथ सत हमारी स्केन भी अच्छी बनी रहती है इसलिए आप खीरे के juice का सेवन जरूर करें, नमबर 4, अनार का juice दोस्तों, अनार में blood purify करने की शम्ता होती है जो तवचा को पौशक देने और उसे चमकदार बनाने में हमारी हेल्प करता है इसमें एंटी एजिंग गुन भी होते हैं जो नई निर्माण में सहायक होते हैं जिससे तवचा खुबसूरत और जवा नजर आने लगती है ऐसे में आपको अनार का जूस निय पालक का जूस आयरन और विटामिन से बरपूर माला जाता है जो एक बेदाक तवचा पाने के लिए आविशक है पालक में विटामिन C,E और मेकनीज जैसे पौशक तत्व मुझूद होते हैं और इसमें एंटी ओक्सिदेंट भी गुन मुझूद होते हैं जो आपकी वीडियो उम्मीद करती हूँ मेरी जानकारी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूँगी एक न्यूव वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक क्यार एंड बाबाई करें बाबबाएब जिल्कुल इस वीडियो करें झाल वीडियो करें शेजब करें तक के जो चक्यार एंड आल गोग।